नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका chs शिक्षा के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। और आपको जिस घड़ी का इंतजार था, इंतजार था आपको 15 मई का, जब chs अपनी ऑफिशियल आंसर की को जारी करेगा। तो बच्चों खुशी की खबर यह है कि chs ने अपनी आंसर की जो थी वो जारी कर दी है। अब आपके सामने दो क्वेश्चन हैं कि सर कहां से हम अपनी आंसर की को देखेंगे और सर उसमें जो क्वेश्चन गलत होंगे, जो मुझे लगेंगे कि गलत हैं, तो सर हम उनको कैसे क्लेम करेंगे कि सर ये क्वेश्चन गलत है, तो आपको क्लेम करना होगा। अगर वो क्लेम सही होता है तो आपका जो अमाउंट होता है वो रिफंड होता है, और अगर वो क्वेश्चन गलत है तो आपका अमाउंट नहीं रिफंड होता है। ठीक है, अब देखिए आपको सबसे पहले करना क्या है बच्चों, सबसे पहले आपको लॉग यहां पर क्रोम में जाना है। क्रोम में जाकर के आपको यहां से BHU ONLINE की साइट खोलनी है। BHU ONLINE की जब आप इस तरीके से साइट को ओपन करेंगे तो यहां पे BHU या Banaras Hindu university entrance exam आएगा। इस पर जब क्लिक करेंगे आप तो बच्चों यहां पर आपको इस तरीके से स्कूल एडमिशन 2024 नजर आ रहा है। ऊपर लिखा भी है provisional answer key SET uploaded, please log in candidate registration portion La, portal, last date जो है वो है 17/5/2024 रात 12 बजे तक, यानी 11:59 तक। ठीक है ना, 17 तारीख तक आप लॉग इन कर सकते हैं, आंसर की देख सकते हो और उस पर क्लेम कर सकते हैं। चलिए देखिए यहां से आपको नीचे आना है, click here to apply school entrance test पे जब क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से यहां पर, यहां पर आपको इस तरीके से, मैं फिर से यहां से दिखाता हूं, आप जैसे ही यहां पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से ओपन हो जाएगा। और जब आप यहां पर अपना साइन इन करेंगे, साइन इन में आपको ईमेल आईडी और अपना पासवर्ड डालना है। जब आप अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालेंगे तो इस तरीके से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, आपका पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहां पे आपका माई एप्लीकेशन, प्रीव्यू फॉर्म और एडमिट कार्ड के शो हो रहे थे आइकन कब तक, जब आप एग्जाम देने आए थे। अब एक नया आइकन यहां पे शो हो रहा है जिसमें है चैलेंज आंसर की। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से ओपन होगा। इसमें आपको करना क्या है कि अपने यहां पर क्लास को सिलेक्ट करना है। जब आप अपने क्लास को सिलेक्ट करेंगे तो बच्चों इस तरीके से आपके सामने ओपन होगा आंसर की। अब इसमें आपको सबसे पहले अपना जो बुकलेट नंबर है, सेट 1, सेट 2, सेट 3, वो अपना बुकलेट नंबर इंटर करना होगा। जब आप अपना बुकलेट नंबर इंटर करेंगे तो इस तरीके से आपको आपकी पूरी आंसर की नजर आ जाएगी। ठीक है ना, आपको इस तरीके से पूरी आंसर की नजर आ जाएगी। आप करना क्या है कि आपको जो पेपर देकर के आए थे पेपर भी है आपके पास, और आपके पास आ, कार्बन कॉपी है आपकी आंसर सीट की, जहां पे आपने गोले भरे थे। ठीक है ना, उससे आप इसको मैच कराइएगा। जब आप इसको मैच कराएंगे तो आपको कुछ क्वेश्चन हो सकता है कि अपने एंड से, यानी आपको लगे कि सर मेरा सही है लेकिन इस आंसर की में गलत दिया गया है, तो आपके पास एक मौका है, जो है मौका आपको कंप्लेन करने का, यानी कि आप कोई भी क्वेश्चन आपको गलत लग रहा है तो आप उसको कंप्लेन कर सकते हैं। ठीक है ना, आप जैसे ही नीचे आएंगे यहां लिखा होगा रजिस्टर कंप्लेन, यानी कि आप यहां से कंप्लेन कर सकते हैं कि कौन सा क्वेश्चन आपको गलत लग रहा है। इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको पूरे क्वेश्चन नंबर नजर आएंगे। आपको जो जो गलत लग रहा है उसको सिलेक्ट करिए। जैसे मैंने यहां पे 9 नौ नंबर सिलेक्ट किया, ठीक है। नौ नंबर जब हमने इसमें सिलेक्ट किया तो पूछेगा कि क्या गलत है, आंसर की गलत है, ठीक है ना। तो आपको बताना होगा कि कौन सा ऑप्शन फिर सही है, ठीक है ना। ऑल ऑप्शन इनकरेक्ट है, या फिर आपको मल्टीपल करेक्ट लग रहे हैं, यानी एक से ज्यादा सही लग रहे हैं, या आपका हो सकता है कि क्वेश्चन ही गलत आपको लग रहा हो, या आपको ट्रांसलेशन एरर यानी हिंदी इंग्लिश का कुछ फर्क नजर आ रहा हो। तो आपके सामने ये सारी चीजें दी गई हैं। जैसे आपने कहा यहाँ पे ट्रांसलेशन एरर लग रहा है हमको, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको सबमिट करना है, यहाँ कंफर्म करना है। जब आप कंफर्म करेंगे तो फिर से आपको कंफर्म करेंगे तो आप जब यहां से नीचे आएंगे तो ध्यान से देखिए यहां पर आपको दिख रहा है सेट वन क्वेश्चन नंबर नौ ट्रांसलेशन एरर, और आपको यहां से पेमेंट का ऑप्शन आएगा। जब आप इसको पेमेंट करने जाएंगे बेटा तो यहां से आपको इस तरीके से नजर आएगा कि आपको अमाउंट जो है वो सौ रुपए लग रहा है, यानी ईच क्वेश्चन का सौ रुपए, प्रत्येक क्वेश्चन का आपको सौ रुपए पेमेंट करना होगा, ठीक है। इस तरीके से आप जैसे ही यहां पे सिलेक्ट करेंगे कि आप किस माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो आपका यहां से पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जो भी आप यूज करना चाहते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, जल्दी से जल्दी जाइए, जल्दी से जल्दी जाइए और आप आंसर की अपनी देखिए, और उसमें अगर आपको कोई भी लगता है कि सर हमारा ऑप्शन सही है लेकिन आंसर की का गलत है, या आपको लगता है कि सर चार ऑप्शन सही है, आपको लगता है सर क्वेश्चन ही गलत है, या आपको लगता है सर ट्रांसलेशन सही से नहीं है, जो भी आपको दिक्कत है तो उस क्वेश्चन को आप क्लेम कर सकते हैं, ठीक है। तो आप जल्दी से जाइए और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि आपको कौन सा अपना क्वेश्चन है, किस सेट का है और कौन सा नंबर क्वेश्चन है जो आपको इनकरेक्ट लग रहा है। इस बेसिस पर हम भी आपको जल्दी वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि आपको कौन सा क्वेश्चन जो है वो आपको कंप्लेन करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सर हमें सौ के सौ क्वेश्चन गलत लग रहे हैं और आप सौ क्वेश्चन को कर देंगे, सौ गुणा सौ आप जानते हैं कितना बनेगा, दस हजार रुपए फीस पेमेंट कर देंगे, लेकिन ऐसा पॉसिबल तो नहीं है ना, सब गलत नहीं होंगे। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका कौन सा सेट है, क्लास लिखिए, सेट लिखिए और उसके बाद क्वेश्चन नंबर लिखिए और ब्रैकेट में लिखिए क्या एरर है उसके अंदर। तो उस बेसिस पर हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि आपको यह क्वेश्चन क्लेम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। मिलते हैं तब तक अगली वीडियो में अगली नई खबरों के साथ, तब तक जुड़े रहिए CHS शिक्षा के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद।